kidsplot.com में आपका स्वागत है। इस कहानी का आनंद लें और अपने दोस्तों के साथ साझा करें। चलिए कहानी शुरू करते हैं। रवि, कल्याणी और प्रसाद के घर एक दयालु हृदय वाले युवा लड़के का जन्म हुआ। उनके जन्म की भविष्यवाणी एक प्राचीन ने की थी। भविष्यवाणी, जिसमें कहा गया था कि वो महानता के लिए किस्मत में होगा और दुनिया में शांति लाएगा। जैसे जैसे वो बड़ा हुआ, रवि ने उल्लेखनीय बुद्धिमत्ता, शक्ति और करुणा का प्रदर्शन किया। एक दिन, जब रवि वो नदी के किनारे ध्यान कर रहा था, उसने एक दिव्य आवाज सुनी जो उसे बुला रही थी। ये दिव्य देवी थी, पार्वती, जिन्होंने उन्हें सूचित किया कि उन्हें सद्भाव बहाल करने के लिए एक पवित्र खोज पर जाने के लिए चुना गया था। दुनिया, उन्होंने उसे सर्वोच्च देवता भगवान शिव का मार्गदर्शन लेने का निर्देश दिया। रवि एक पर निकल पड़े। भगवान शिव को खोजने की चुनौतीपूर्ण यात्रा। रास्ते में उन्हें कई परीक्षणों का सामना करना पड़ा और सामना करना पड़ा। पौराणिक जीव और राक्षस। अंततः वो पवित्र पर्वत कैलाश पहुंचे, जहां भगवान शिव थे। उसका इंतजार किया। रवि के दृढ़ संकल्प से प्रभावित होकर शिव उसे मार्शल आर्ट, जादू आदि में प्रशिक्षित करने के लिए सहमत हुए। और आध्यात्मिक ज्ञान, नए ज्ञान और शक्तियों से लैस रवि नश्वर लोक में लौट आए। बढ़ते अंधेरे का सामना करो। उन्होंने पाया कि दुष्ट राक्षस, जिन्हें राक्षस के नाम से जाना जाता है, फैल रहे थे। निर्दोष प्राणियों में अराजकता और भय। रवि ने अपने दैवीय प्रशिक्षण का लाभ उठाते हुए बहादुरी से लड़ाई लड़ी। राक्षसों को हराने के लिए अपनी असली क्षमता का इस्तेमाल किया। राक्षसों की हार के साथ रवि की खोज। शांति अभी खत्म नहीं हुई थी। उन्होंने लाने के लिए देवी लक्ष्मी और सूर्य देव की मदद मांगी। भूमि की समृद्धि और एकता। रवि ने अपनी शक्तियों का उपयोग राक्षसों के कारण हुए घावों को ठीक करने के लिए किया। आतंक का शासन और विभिन्न समुदायों के बीच सद्भाव लाया। जैसे रवि ने अपना परमात्मा पूरा कर लिया। मिशन में उनका स्वयं धर्म से सामना हुआ, जिन्होंने उनके साहस और निस्वार्थता के लिए उनकी सराहना की। धर्म रवि को आशीर्वाद दिया और उनके मार्गदर्शन से रवि अपनी परोपकारिता से लोगों को प्रेरित करते रहे। उपदेश उनके बुद्धिमान नेतृत्व में विश्व समृद्ध हुआ और शांति कायम हुई। समाप्त।